आप लोगों को पढ़ाई से कोई मतलब नहीं रहा, कोई धर धर नहीं करेगा, और कोई धर धर करेगा, तो एक्षन होगा, अरे आप जाने न, पहले कुछ पढ़े है कि नहीं पढ़े है, आप अप तैस तुनेंगे आप दस वज़े लड़का करके बैठेगा, आप वो दस मि मिनिट पहले आ जाएगा ताकि बच्चों की पढ़ाई दस वजे से और सिख्ष को सुरह आप नहीं जानते हैं यह मानिये मुखमदी बोला करिएगा खली कि सुनिएगा पूरी बाद सुनिये टीचर को पंदरह मिनिट पहले आ जाना चाहिए यही तरीका है सारे बच्चे को भेश देगा उसके दस-पंदरह मिनिट के अंदर चला जाएगा यही तरीका है कल मैंने प्षजिया था वह लागू हो गया है कली ही हमने कह दिया है आप जान लीजिए जो होगा दस बज़े से लेकर के चार बज़े तक के लिए और सिक्षकों सुना आप नहीं जानते है सिक्षकों को अरे आप तक पढ़े नहीं है आप जानते हैं सुनिया हम कह रहे हैं ध्यान सुन लीजिए कल ही हमने कह दिया है पढ़ाई का तो दस दे चार लेकिन टीचर्स को जो बच्चे दस बज़े से पढ़ेंगे तो टीचर को 15 मिनिट पहले आ जाना चाहिए यही तरीका है अरे क्या बात करते हैं दस बज़े दस बज़े लड़का करके बैठेगा अब वो दस मिनिट पहले नहीं आएगा तीचर भी 15 मिनिट पहले आ जाएगा ताकि बच्चों की पढ़ाई 10 बज़े से और 4 बज़े तक पढ़ाई पूरी हो जाएगी तो वो 15 मिनिट के बाद चला जाएगा यही है नियम पहले से इसका मतलब आप लोगों को पढ़ाई से कोई मतलब नहीं रहा हमको लगता है इनलों को मालूम नहीं है टीचर को हमेशा बच्चों बच्चियों के 10 मिनिट 15 मिनिट पहले स्कूल में आना पड़ता है तो उसको तो 15 मिनिट पहले आही जाना पड़ेगा कोलेज में और जब सारे बच्चे को भेज देगा उसके बाद उसके 10-15 मिनिट के अंदर चला जाएगा यही तरीका है यही हमने कह दिया कोई धर धर नहीं करेगा और कोई धर धर करेगा तो एक्सन होगा अरे आप जानिये ना पहले कुछ पढ़े है की नहीं पढ़े अब अपने ही सुनेंगे आपको अरे आप लोग पस इतना सुनते तो अपने अस्तान पे जाईए आपको अब मानिये मुख्मंदी जी ने कह दिया उसका जाईए अपने अस्तान में बेढ़िये अपने अस्तान में बेढ़िये